नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर बिपिन झा इंग्लैंड से बोल रहा हूँ। आपने वो राहुल गांधी का वीडियो देखा होगा जिसमें वो बोल रहे हैं कि इधर से आलू जाएगा और मशीन से सोना निकलेगा। तो ओरिजिनल वीडियो शायद आपने नहीं देखा होगा। ओरिजिनल वीडियो मैंने देखा है और उसमें राहुल गांधी जी ये बोलते हैं कि मोदी जी ने बात की कि ऐसा मशीन लगाएँगे कि इधर से आलू डालो, उधर से सोना निकलेगा किसानों के लिए। तो बीजेपी की IT cell ने उसे बड़ी चालाकी से बदल के, एडिट करके आपको ये दिखाया कि राहुल गांधी बोल रहे हैं कि आलू से सोना निकलेगा। तो ये करामात है और ये आपको इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हमेशा पहले यही होता था कि विपक्षी दल जब भी सत्ता में आते थे, एक टर्म पूरा नहीं कर पाते थे। आपने इंदिरा गांधी जी का जो है समय देखा या सुना होगा, राजीव गांधी जी का, पीवी नरसिम्हा राव का, बाद में मनमोहन सिंह जी का। ये विपक्ष वाले जो भी भारतीय जनता पार्टी या उनसे पहले के लोग थे, वो एक टर्म से ज़्यादा नहीं आते थे। तो ये मोदी जी और उनके IT cell वालों ने ये चालाकी की, उनको पता था कि गांधी परिवार हमेशा उनके लिए खतरा बनता है। तो बड़े ही तरीके से पिछले आठ दस साल से इनके IT cell ने मिलके राहुल गांधी हो, सोनिया गांधी हो, इन सबकी इमेज खराब करने की कोशिश की है। और ये इसलिए ताकि आपको विकल्प नहीं लगे। आपको अभी ये लगता है कि मोदी नहीं तो कौन, तो ये आपके दिमाग में घुसाया गया है। और मेरी कई बातें जो है कई लोगों से हुई, आ, कुछ लोग सांसद हैं, कुछ बड़े वकील हैं, जो बड़े ही राहुल गांधी के विरोधी थे और आज वो मानते हैं कि राहुल गांधी शायद मोदी जी से दस गुना अच्छा प्रधानमंत्री साबित होता। तो ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि दुष्प्रचार के आप शिकार हो गए हैं। आपको जो है पप्पू बनाया गया है, राहुल गांधी को पप्पू बोल के। तो इन बातों को समझना जरूरी है कि जो कुछ लोग हैं पूंजीपति, उनको पता है कि मोदी जी को कंट्रोल करना इजी है, राहुल गांधी को कंट्रोल करना इजी नहीं है। तो इसलिए आपके दिमाग में ये सब चीजें फैलाई जा रही है ताकि आप बस लगे रहें कि मोदी नहीं तो कौन, यही सवाल आप पूछते रहें। बस आपसे इतना ही अनुरोध है कि जो है चीजों को है aar paar देखने की कोशिश करें, जो आपको दिखाया जाता है सिर्फ वो ना देखें। बस इतना ही अनुरोध है। जय हिंद।